देखिए सबसे पहले आपको ये समझना होगा कि रंग क्या होता है किसी भी चीज का रंग उसका अपना रंग नहीं होता ये वो रंग है जिसे वो चीज खारिच कर देती है या दे देती है या जिसे वो रिफ्लेक्ट करती है कोई चीज लाल दिखती है इसलिए नहीं क्यूंकि वो लाल है बल्कि इसलिए क्यूंकि सफेद प्रकाश में जो साथ रंग है तो लाल मतलब ये नहीं है कि वो लाल है, लाल का मतलब है कि वो लाल नहीं है समझे आप, हाँ कोई चीज लाल है, इसलिए नहीं क्योंकि वो लाल है, बलकि इसलिए क्योंकि उसे लाल नहीं चाहिए, इसलिए वो लाल दिखती है तो जो कुछ भी आप दे देते हैं, दुनिया में भी वही आपका गुण होगा, है ना? तो देवी का रंग लाल है, क्यूंकि वो लाल दे देती हैं लाल मतलब अगर आप जंगल में घूम रहे हैं, तो सब हरा हरा है लेकिन कहीं थोड़ा लाल रंग होगा, एक लाल फूल खिला है वो आपका ध्यान आकर्शित करता है, क्यूंकि आपके बोध में लाल सभी रंगों में सबसे चमकीला है शायद दूसरे सभी रंग सुन्दर हों, अच्छे हों, बढ़िया हों, लेकिन लाल बहुत ही चमकीला है सिंदूर, आपको समझना होगा कि महत्वपूर्ण बात ये है कि ये हल्दी है अगर इसे ठीक से बनाया गया है, तो अगर आप देवी से सिंदूर लेते हैं, ये हल्दी से बना हुआ है अगर आप कहीं और से खरीटते हैं, तो वो एक केमिकल पाउडर है अगर आप खुद को रासाइनेक जहर देना चाहते हैं, तो आप उसका इस्तिमाल करें हल्दी के जबरदस्त फाइदे हैं हल्दी को इस्तिमाल करने का एक खास तरीका है हल्दी और चूने को साथ मिलाकर इसे बनाया जाता है और ये बहुत ज़्यादा फाइदे मंद है और उसका रंग लाल हो जाता है और इसका इस्तिमाल समाज में एक प्रतीक की तरह भी किया जाता है अगर किसी महिला ने सिंदूर लगाया है तो वो शादी शुदा है यानि आप उसके पास अपना प्रस्ताव लेकर नहीं जा सकते मूल रूप से समाज में ये ये जनने का एक तरीका था कि कौन कौन है और इसे लगाने के स्वास्ते से जुड़े हुए दूसरे फाइदे भी है हल्दी इसका रंग आप अपने सिर पर पीला रंग नहीं लगाना चाहते मुसलीनी की तरह तो लाल बेहतर है और ये हमेशा देवी का रंग भी होता है सिर्फ यहीं नहीं हर जगा तो ये एक प्रतीक भी है कि इसका एक पहलू ये है कि ये शायद हर किसी के लिए सच ना हो पर समाज में ये आकांक्षा होती है ये आकांक्षा इस संस्कृती में थी ये आकांक्षा इस संस्कृती में थी जब किसी महिला की शादी हो जाती है तो उन्हें देवी कहा जाता था मुझे सुनकर मजा आया कि कुछ AERLINEES में भारती AERLINEES में मेरे खयाल से Air India में वे ऐसा कहते हैं जब वे घुषणा करते हैं तो वे कहते हैं देवियों और सजनों क्या आपने सुना है? नई हिंदी में जब वे घुषणा करते हैं तो वे पुरुषणों को सजञनों कहेकर बुकारते हैं और महिलाओं को वे देवियों कहते हैं ये बहुत आम है हमारे परिवारों में मेरी दादी और दूसरी महिलाओं को उनके पती, ہमेशा देवी कहते थे हमेशा ये पहचानने के लिए कि उनमें ईशवर का एक तत्व है